Hello friends, मेरे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और मैं एक और धमाकेदार वीडियो लेकर आपके लिए आ चुका हूं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, cycle के जो ब्रेक होते हैं इन्हें हम डबल करने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हर cycle में नॉर्मल एक ब्रेक लगा होता है यहाँ पर, लेकिन हम इस पर double brake लगाएंगे, एक आगे लगा देंगे जिससे कि ये बहुत ज़्यादा दमदार हो जाएगा और power brake बन जाएगा। तो इस video को लास्ट तक देखिए, बहुत आसान सी ट्रिक्स के साथ हम इसे करेंगे और ज़्यादा कोई खर्च भी नहीं आता, इसमें टूल्स की भी ज़रूरत नहीं होती। किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी video में हम आपको आगे बता देंगे। तो चलिए video को देर न करते हुए जल्दी से शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें एक ब्रेक कैलिपर का सेट लेना होगा जिस पर एक लंबा सा बोल्ट लगा होना चाहिए, जिसमें चूड़ी होना चाहिए ताकि हम आसानी से दूसरा जो ब्रेक लगाएंगे वो लग जाए, क्योंकि जो पहले से लगा होता है इस पर चूड़ी वाला बोल्ट नहीं होता है। इसके बाद हमें सिंपल ये ले लेना है आउटर और वायर, जो कि हमें इस पर लगाने के काम आएगा। इसके बाद देखिए हमें लेना है कुछ टूल्स। ये नौ दस नंबर आठ नौ इस तरह के स्पैनर हैं जिन्हें पाने कहते हैं हम, इनकी ज़रूरत पड़ती है। और इसके बाद हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो पहले से सेट लगा हुआ है ब्रेक का, इसे हमें खोलना है। अलग-अलग पार्ट में इसे डिवाइड कर देना है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए जल्दी से जल्दी मैं इसे खोल देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। देखिए जो हमने टूल्स लिया है इसकी मदद से बहुत आसानी से खुल जाते हैं। और यहाँ पर जो नट बोल्ट कसा होता है इसे खोलना है जिस पर वायर कसा होता है, और इसे निकाल कर अलग कर देना है। तो चलिए जल्दी से मैं इसे निकाल कर अलग कर देता हूँ। इसे फेंकना नहीं है क्योंकि यही हमारे काम आने वाला है। इसे हम सामने की साइड में लगाएंगे। तो ये हमने जो नया सेट लिया है इसे लगाते हैं। सबसे पहले इस पर कुछ नट कसे हुए होते हैं, इन्हें निकाल देना है और संभाल कर रखना है। इन्हें घुमाना बिल्कुल नहीं है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम के आते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर एक छोटा सा वाशर लगा दिया है जो इसके साथ आता है और इसे इस तरह से फिट करना है। तो फ्रेंड्स, हमें जो पहले लगा रहे हैं इस ब्रेक सेट को बहुत अच्छे से टाइट करना है क्योंकि इस पर मड गार्ड भी लगा हुआ होता है। अगर ये अच्छी तरह से टाइट नहीं होगा तो ब्रेक अच्छी तरह से वर्क नहीं करेंगे। तो चलिए जल्दी से मैं इस नट को लेता हूँ और लगा देता हूँ। देखिए सिंपल बहुत आसान है फ्रेंड्स, आप इस video को लास्ट तक देखिए, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है video में। देखिए मैंने इसे हल्का सा टाइट कर दिया है और इसके बाद स्पैनर की मदद से हम इसे फुल टाइट कर देंगे। आप चाहें तो इस पर एक अलग से वाशर भी लगा सकते हैं अगर आपके पास एक्स्ट्रा हो और यहाँ पर स्पेस दिखाई दे रहा हो, लेकिन मैंने सिंपल एक नट लगा दिया है। अब इसके बाद देखिए जो हमारा पुराना सेट था इसे इस तरह से हम नट बोल्ट खोल लेंगे इसके और अलग-अलग पार्ट में डिवाइड कर देंगे और इससे ही हम सेकंड वाला जो ब्रेक है वो लगाने वाले हैं। तो इसके पार्ट को घुमाना नहीं है फ्रेंड्स, बहुत सावधानी से निकालना है। देखिए इस तरह से मैंने इसे अलग-अलग पार्ट में अलग कर लिया है। अब इसे लगाते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से एक ये नट होता है, इसे लगाना है। देखिए जिस पर स्प्रिंग जो होता है वह फंसता है, इसे अच्छी तरह से टाइट कर देना है।
चलिए हमने इसे लगा दिया है। इसके बाद अब जो सेट है इसे अच्छी तरह से फिक्स करना है। तो इसके लिए क्या करना है फ्रेंड, आपको जो पहले से लगा हुआ सेट है उसको देखना है और सिंपल बहुत आसानी से लगा देना है, इसमें कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। देखिए पहले हमने एक पार्ट को लगाया है और बीच में वाशर डालना ना भूलें, क्योंकि वाशर ना लगता तो ये अच्छी तरह से काम नहीं करता जब हम ब्रेक लीवर प्रेस करते हैं तो। देखिए इस तरह से हमने ये लगा दिया है। अब इस स्प्रिंग को लगाना है, तो स्प्रिंग को ऐसे लगाना है, ये आप पहले वाला जो ब्रेक है इससे देख सकते हैं, बहुत आसानी से लगाना है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा काम का है, इसे लगाना ना भूलें, नहीं तो ब्रेक काम नहीं करेगा। तो इस तरह से चलिए जल्दी से हम इसे भी लगा देते हैं और सामने नट कसते हैं। देखिए ये बहुत आसानी से हमने लगा दिया है। इसके बाद हम नट कसेंगे, एक नट हो तो एक कस सकते हैं, अगर आपके पास एक्स्ट्रा नट हो तो वे भी कस सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं इसे बहुत ज़्यादा हम टाइट नहीं करेंगे, क्योंकि वैसे भी बहुत ज़्यादा जब टाइट हो जाता है तो ब्रेक जब हम प्रेस करते हैं तो अच्छी तरह से काम नहीं करते हैं। तो देखिए पहले मैं हाथ की मदद से उंगलियों से अच्छी तरह से लगा देता हूँ, हल्का हल्का कस देता हूँ और उसके बाद स्पैनर की मदद से हम इसे टाइट कर देंगे। तो चलिए जल्दी से इसे भी टाइट करते हैं और इसके बाद क्या करना है ये बताते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियो हम आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और ऐसे ही वीडियो आप आसानी से देख सकें। चलिए हम इन्हें चेक कर लेते हैं। देखिए अच्छी तरह से ये वर्क कर रहे हैं, इनमें कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो हमने आउटर वायर लिया है इसे लगाएंगे। तो इसे लगाते टाइम थोड़ा सा ध्यान दें आप किस तरह से लगाना है। इसे लगाना भी बहुत ज़्यादा कठिन काम नहीं है। सिंपल आपको क्या करना है, पहले से जिस तरह लगा हुआ है उस तरह से लगाना है। तो ये वायर को अलग कर लेना होता है आउटर से, और जो पहले से जहाँ पर वायर लगा हुआ होता है उसके ही अंदर से इसे डालना है। देखिए अंदर क्या है, छोटा सा एक नट लगा होता है, उसमें होल रहता है, तो उसके अंदर से हमें इसे पार करना होता है। तो हमने इसे लगा दिया है, इसी तरह आप भी लगा सकते हैं। देखिए अब आउटर को लगाते हैं हम। अब आउटर लगाने के बाद क्या करना है फ्रेंड्स, आपको एक छोटा सा वाशर की ज़रूरत होती है। तो हमने छोटा सा ये वाशर लिया है, देखिए इसे इस तरह से बीच से कट कर दिया है ताकि ये स्लिप भी ना हो और अच्छी तरह से बैठा रहे। वैसे भी जब आउटर इस पर टाइट होते हैं तो ये अच्छी तरह से टाइट हो जाता है। तो सिंपल देखिए आउटर को थोड़ी सी आगे करके दोनों वायरों के बीच में इन्हें डाल देना है। अब जैसे का तैसा हम आउटर को कर देंगे। इसकी ज़रूरत इसलिए होती है फ्रेंड्स, जैसे ही हम ब्रेक प्रेस करते हैं तो ये जो आउटर हैं ये अंदर की ओर खिंच जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो पहले से नट लगा होता है उसे निकालना पड़ता है। तो चलिए इसे जल्दी से लगाते हैं और हल्की हल्की टेपिंग कर देंगे। आप चाहें तो टेप लगा सकते हैं या आपके पास अगर तार हो वायर तो उसकी मदद से भी लगा देना है। जैसा पहले से लगा है उसके ही ऊपर से इसे चला देना है और सिंपल इस तरह से लगाना है। एक टेप मैं आपको लगाकर बता देता हूँ, बाकी आप अपने तरह से अच्छे से लगा लीजिए, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब आपको फाइनली मैं बताता हूँ जो मेन काम है इसमें आउटर वायर की फिटिंग करना। तो किस तरह से हम इसे एडजस्ट करेंगे ब्रेक को, ये देख लीजिए, क्योंकि ये आपको वैसे भी इसकी ज़रूरत पड़ते रहती है अगर आप जब भी ब्रेक एडजस्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक वायर निकला होता है, इस वायर को ऊपर वाले होल के अंदर से लेना है और इसके बाद में नीचे एक देखेंगे आप छोटा सा नट बोल्ट लगा होता है, उस बोल्ट के अंदर एक होल होता है, तो उसके अंदर से हमें इसे पार कराना होता है और खींचकर हम इसे एडजस्ट कर देते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इसे लगा दिया है। अब वायर को हमें टाइट करना है तो फ्रेंड्स मैं एक तरफ का आपको करके दिखा दूंगा, दूसरी तरफ का आप खुद कर लीजिए, नहीं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से जो ब्रेक पैड होते हैं इन्हें प्रेस करके रखना है और एक हाथ से अगर आप चाहें तो इसे खींच सकते हैं, इस तरह से खींचना है देखिए। और इसके बाद स्पैनर की मदद से इसे टाइट करना है, इसे फुल टाइट कर देना है, नहीं तो क्या होता है जब भी हम ब्रेक प्रेस करते हैं तो वायर ढीला होता है या लूज़ होने की वजह से ऊपर चले जाता है और ब्रेक अच्छी तरह से काम करना बंद कर देते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड इस तरह से हमने इसे एडजस्ट कर लिया है और इसे चेक कर लेना है। और अगर ये ढीला हो वायर तो इसे अच्छी तरह से टाइट करना है, क्योंकि मैंने आपको बताया है काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से दिक्कत जाती है, ब्रेक अच्छी तरह से काम नहीं करते हैं। तो देखिए एक को हमने एडजस्ट कर लिया है, दूसरे वाले को आप खुद एडजस्ट कर लीजिए। मैं इसे एडजस्ट करता हूँ जल्दी से और इसके बाद ऑयलिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स थोड़ा-थोड़ा इस पर हम ऑयल डाल देंगे, इससे क्या होता है कि ब्रेक अच्छी तरह से काम करने लगेंगे। तो देखिए इस तरह से हल्का-हल्का ऑयल डाल देना है। आप चाहें तो वायर के अंदर भी सामने से डाल सकते हैं ऑयल जब हम इसे फिट करते हैं। तो देखिए हमने ऑयल डाल दिया है। इसके बाद हमें जो ब्रेक कैलिपर होते हैं इन्हें आगे पीछे हिलाकर चेक कर देना है, थोड़ा सा लूज़ कर देना है, नहीं तो ये अच्छी तरह से काम नहीं करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स काम हमारा जो है अब फाइनल हो चुका है। अब देख लीजिए किस तरह से ब्रेक काम कर रहे हैं। जैसे ही हम ब्रेक प्रेस करेंगे तो ये बहुत अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा छोटा सा वीडियो। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अरे कर रहे हो रे cycle भी तो देख लेते। हाँ बन रहा है।
Thank you.